जिस प्रकार से मदनी साहब ने कहा है कि जितना भारत प्रधानमंत्री मोदी जी का है उतना भागवत जी का है, लेकिन मैं नहीं मानता इसको, क्योंकि अगर ऐसा होता तो नुपुर शर्मा के मामले में यहाँ पे लीगल कार्रवाई करते, संतावन मुस्लिम देशों को निमंत्रण नहीं देते भारत के खिलाफ। तो ये कहना, आप देखिए उस परिस्थिति में कितना कर दिया था कि नुपुर शर्मा ने बयान दिया तो आप जो भी अगर आपत्ति है तो लीगल कार्रवाई करो, लेकिन आपने पूरे देश में तांडव कराया। ऊपर से जितने मुस्लिम कंट्री है, यहाँ तक कि पाकिस्तान समेत तमाम जो भारत के विरोधी देश भी है, उनको भी आपने लामबंद किया। क्या प्रधानमंत्री मोदी जी अपने देश के खिलाफ किसी दूसरे देश को लामबंद करेंगे क्या? क्या भागवत जी ऐसा करेंगे क्या? इसलिए यह कहना बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है और वो हमें लगता है कि ये झूठी राष्ट्रवादिता दिखा रहे हैं। दूसरी बात, वो कह रहे हैं कि जी हमारा बर्थ प्लेस है। नहीं भाई, बर्थ प्लेस होता भारत में सबसे पहले केरल के त्रिशूर में छः सौ उनतीस में, सातवीं शताब्दी में करीबन छः सौ उनतीस में पहला मस्जिद बना केरल में, त्रिशूर में। आप जरा बताइए, छः सौ उनतीस में बना केरल में पहरा, और वो भी बनाने वाला कौन था? वहाँ का राजा, जो हिंदू राजा था, उसने दिया था। तो जिस हिंदू राजा ने आपको पहला मस्जिद भारत में बनाने के लिए दिया, आज उसी हिंदू और सनातन के खिलाफ आप आप जो है झंडा उठा रहे हो, उसी सनातन के मानने वालों की भावना को आहत कर रहे हो, उसी सनातन धर्म के जो गणेश जी की आरती एक जो है मुस्लिम बहन कर दी तो आपने फतवा उसके खिलाफ जारी कर दिया। तो ये कौन सी आपकी धर्मनिरपेक्षता है, कौन सी आपका धर्म है, कौन सी आपका सोच है, ये तो मुझे समझ में नहीं आता भाई। एक हमारा हिंदू सनातन है जो वसुधैव कुटुम्बकम कहता है, पूरे विश्व को परिवार मानता है, और इसी को देखते हुए त्रिशूर में, केरल में हिंदू राजा ने आपको जगह दिया, मस्जिद के लिए दिया, और छः सौ उनतीस में। और आप आज स्थिति ये आ गई कि आप कहते हो कि देश को गजवा हिंद बनाएंगे, देश को इस्लामिक राष्ट्र बनाएंगे, और फिर आप अपनी राष्ट्र की तुलना, अपनी राष्ट्रवादिता की या राष्ट्रभक्ति की तुलना आप मोदी जी से और भागवत जी से कर रहे हो। इतने ही राष्ट्रवादी हो तो वंदे मातरम बोल के दिखाओ, वंदे मातरम बोलो। आज तक आपको वंदे मातरम बोलने में आपको सांप सूंघ जाता है, वंदे मातरम नहीं गा सकते आप, वंदे भारत माता की जय नहीं बोल सकते हो। तो मोदी जी तो भारत माता की जय बोलते हैं, वो तो वंदे मातरम बोलते हैं, भागवत जी तो वंदे मातरम बोलते हैं, आप तो कभी नहीं मैंने सुना आपके मुंह से। आप बोल के दिखाओ, दिखाओ तो। अगर राष्ट्रभक्ति तुम्हारे अंदर है तो दिखनी भी तो चाहिए कि सिर्फ लिप सर्विस कर रहे हो। तो लिप सर्विस मदनी साहब ना करें। आप वास्तव में अपने कहीं ना कहीं आप समाज को गुमराह कर रहे हैं, जो गलत है।
और इनके बयान से आप देखिए, इन्हीं के बयान से ये लोग यहाँ पे अपने को पीड़ित दिखाते हैं कि हम पे अन्याय हो रहा है, मुसलमान तो वो हो रहा है। और इसी इन्हीं का परिणाम, इन्हीं के बयान से जो मुस्लिम कंट्री है, जो हमारे देश के विरोधी देश है, जैसे मान लीजिए पाकिस्तान है, वहाँ पे इनके बयान के बाद वहाँ पे कट्टरपंथी सोचते हैं कि रुको हम हिंदुओं से बदला लेंगे, और वहाँ पे हमारे हिंदुओं की मंदिर तोड़े जाते हैं, वो हिंदुओं की बेटी बहनों का बलात्कार होता है, उनका अपहरण होता है, धर्मांतरण होता है। बांग्लादेश में चौदह मंदिर तोड़ दिया कट्टरपंथियों ने। तो मदनी जी जैसे, ओवैसी जैसे लोग बयान जब यहाँ पे देते हैं, विक्टिम कार्ड खेलते हैं, तो इसका प्रभाव दूसरे मुस्लिम कंट्रियों में हिंदुओं के अन्याय, अत्याचार, बलात्कार और अपहरण और धर्मांतरण से कट्टरपंथी बदला लेते हैं, इस्लामिक आतंकी बदला लेते हैं। इसलिए ये बोल करके एक ये हमें लगता है कि पूरे देश और विश्व के हिंदुओं को असुरक्षित करते हैं।